गुड मॉर्निंग स्टूडेंट पिछले क्लास में हम प्रश्न करवाए थे वन टू थ्री फोर पूरा। सरल ऊतकों के कितने प्रकार हैं? प्रहोर का शीर्षस्थ विभज्योतक कहाँ पाया जाता है? नारियल का रेशा किस ऊतक का बना होता है? और फ्लोएम्स के संगठक कौन कौन से हैं? फ्लोएम के संघटक कौन कौन से हैं? चालनी कोशिकाएँ, साथी कोशिकाएँ, फ्लोएम पेरेन्काइमा और फ्लोएम फाइबर। क्वेश्चन हम चारों कर चुके थे, आज हम लोग पढ़ेंगे जंतु ऊतक। वनस्पति कोशिका, वनस्पति ऊतक, जंतु कोशिका, जंतु ऊतक, है ना? आज हम लोग जंतु के बारे में पढ़ेंगे। जब हम सांस लेते हैं तो हम अपनी छाती की गति को महसूस करते हैं। शरीर के ये अंग कैसे गति करते हैं, इसके लिए हमारे पास कुछ विशेष कोशिकाएँ होती हैं, जिन्हें हम पेशीय कोशिकाएँ कहते हैं। इन कोशिकाओं का फैलना और सिकुड़ना अंगों को गति प्रदान करता है। जब हम सांस लेते हैं तो हमारी छाती में भी गति होती है, वो भी <clears throat> सांस लेते समय हम लोग को पता चलता है। और पेशी कोशिकाएँ जो होती है वह फैलती है और सिकुड़ती है, वो भी स्पर्श करने से हम लोगों को पता चलता है। सांस लेते समय हम ऑक्सीजन लेते हैं। ऑक्सीजन कहाँ से आती है? यह फेफड़ों के द्वारा अवशोषित की जाती है तथा रक्त के साथ शरीर की सभी कोशिकाओं तक पहुँच जाती है। कोशिकाओं को ऑक्सीजन की आवश्यकता क्यों होती है, इसके बारे में भी हम माइटोकॉन्ड्रिया से समझेंगे, है ना। तो हम लोग सांस जो लेते हैं वह ऑक्सीजन लेते हैं। तो ऑक्सीजन कहाँ से आती है, फेफड़ों तक पहुँचता है और कैसे कैसे सभी कोशिकाओं में पहुँचता है, वो हम लोग अभी हम लोग इसकी जानकारी लेंगे। तो कोशिकाओं को ऑक्सीजन की आवश्यकता क्यों होती है, माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य इस प्रश्न के हल के लिए एक संकेत देता है, जिसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। रक्त अपने साथ विभिन्न पदार्थों को शरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता है। रक्त क्या करता है? अपने साथ विभिन्न पदार्थों को शरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता है, यह वाहन का काम करता है। जैसे कि भोजन और ऑक्सीजन को सभी कोशिकाओं तक पहुंचाता है। भोजन और ऑक्सीजन को सभी कोशिकाओं तक पहुंचाता है कौन? रक्त। यह शरीर के सभी भागों से अपशिष्ट पदार्थों को एकत्र करके यकृत तथा वृक्क तक उत्सर्जन के लिए पहुंचाता है।
शरीर में जितने भी अपशिष्ट पदार्थ हुए उनको वह जमा करता है और लीवर में तथा किडनी तक उत्सर्जन के लिए पहुंचाता है। रक्त और पेशियाँ दोनों ही हमारे शरीर में पाए जाने वाले ऊतकों के उदाहरण हैं। रक्त और पेशियाँ दोनों ही हमारे शरीर में पाए जाने वाले ऊतकों के उदाहरण हैं। उनके कार्य के आधार पर हम विभिन्न प्रकार के जंतु ऊतकों के बारे में विचार कर सकते हैं, जैसे कि एपिथेलियम ऊतक, संयोजी ऊतक, पेशीय ऊतक तथा तंत्रिका ऊतक। एपिथेलियम कोशिका ऊतक, संयोजी ऊतक, तीसरा पेशी ऊतक तथा तंत्रिका ऊतक। रक्त संयोजी ऊतक का एक उदाहरण है तथा पेशी पेशी ऊतक का उदाहरण है। रक्त याद रखिएगा कि वो संयोजी ऊतक है और पेशी पेशी ऊतक, वो तो क्लियर है, पेशी से पेशी युक्त, ये याद रहेगा। अब हम देख रहे हैं कि आमाशय के बारे में हम जानकारी ले रहे हैं। आमाशय ये जो हम देख रहे हैं, अब है एपिथेलियम ऊतक। जंतु के शरीर को ढकने या बाह्य रक्षा प्रदान करने वाले ऊतक एपिथेलियमी ऊतक कहलाते हैं। जंतु के शरीर को ढकने या बाह्य रक्षा प्रदान करने वाले ऊतक एपिथेलियम ऊतक होते हैं। जैसे वनस्पति में था एपिडर्मिस, जो कि वृक्ष के बाहरी आवरण को ढक के रखता है, उसी तरह हमारे जंतु कोशिकाओं में है, जंतु में है एपिथेलियम ऊतक, जो शरीर को ढकने तथा बाह्य रक्षा प्रदान करने वाले ऊतक होते हैं। एपिथेलियम शरीर के अंदर स्थित बहुत से अंगों और गुहिकाओं को ढकते हैं। ये भिन्न भिन्न प्रकार के शारीरिक तंत्रों को एक दूसरे से अलग करने के लिए अवरोध का काम करते हैं, अवरोध का निर्माण करते हैं। जैसे त्वचा, मुंह, आहार नली, रक्तवाहिनी, नली का अस्तर, फेफड़ों की कूपिका, वृक्कीय नली आदि सभी एपिथेलियम ऊतक से बने होते हैं। कौन कौन बने रहते हैं? त्वचा, मुंह, आहार नली, रक्तवाहिनी, नली का अस्तर, <clears throat> फेफड़ों की कूपिका, वृक्कीय नली आदि सभी एपिथेलियम ऊतक से बने होते हैं। एपिथेलियम ऊतक की कोशिकाएं एक दूसरे से सटी होती है और ये एक अनवरत परत का निर्माण करती है।
हम देखेंगे यहाँ आमाशय की एपिथेलियम चित्र देखिए, इसका यहाँ से ये चित्र दिखलाया गया है एपिथेलियम ऊतक का। हम्म, फिर इसको लार्ज करके दिखलाया गया है। फिर इसे लार्ज करके दिखलाया गया है पेशीय रेशे में। फिर इसका एक पोर्शन को दिखलाया गया है एक पेशी रेशे। सूक्ष्मदर्शी से देखने पर एक पेशी रेशे इस प्रकार दिखती है। अब हम देख रहे हैं एपिथेलियम ऊतक में एपिथेलियम ऊतक की कोशिकाएं एक दूसरे से सटी होती है और ये एक अनवरत परत का निर्माण करती है। इन परतों के बीच चिपकाने वाले पदार्थ कम होते हैं तथा कोशिकाओं के बीच बहुत कम स्थान होता है। एक परत पर परत वाली जैसी होती है और कोशिकाओं के बीच बहुत कम स्थान होता है। स्पष्टतः जो भी पदार्थ शरीर में प्रवेश करता है या बाहर निकलता है वह एपिथेलियम की किसी परत से होकर ही गुजरता है। कई परतें होती हैं तो एपिथेलियम की जो परत होती है, एपिथेलियम कोशिका की, एपिथेलियम ऊतक, ऊतक की जो परत होती है उसे परत से होकर अवश्य ही गुजरता है। इसके फलस्वरूप विभिन्न प्रकार के एपिथेलियम कोशिकाओं के बीच की पारगम्यता शरीर तथा बाहरी वातावरण और शरीर के विभिन्न अंगों के बीच पदार्थों के आदान प्रदान में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। कौन? एपिथेलियम कोशिकाएं। सभी शरीर की कोशिकाओं के बीच की पारगम्यता शरीर तथा बाहरी वातावरण और शरीर के विभिन्न अंगों के बीच पदार्थों का आदान प्रदान, आना जाना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। सामान्यतः सभी एपिथेलियमों को एक बाह्य रेशेदार आधार झिल्ली उसे नीचे रहने वाले ऊतकों से अलग करती है। एपिथेलियमों को एक बाह्य रेशेदार आधार झिल्ली उसे नीचे रहने वाले ऊतकों से अलग करती है और अलग-अलग उसे हम पहचानते हैं। 6.9 में दर्शाए गए अनुसार विभिन्न एपिथेलियम की संरचना है।
चित्र 6.9 में एपिथेलियम की संरचनाएं विभिन्न प्रकार की होती है जो उनके कार्यों पर निर्भर करती है। उदाहरण के लिए कोशिकाओं में रक्त नलिका अस्तर या कूपिका, जहां पदार्थों का संवहन वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली द्वारा होता है, वहां पर चपटी एपिथेलियम ऊतक कोशिकाएं होती हैं। वहां पर चपटी एपिथेलियम ऊतक कोशिकाएं होती हैं। ये अत्यधिक पतली और चपटी होती है तथा कोमल अस्तर का निर्माण करती है और आहार नली तथा मुंह का अस्तर सल्की एपिथेलियम से ढका रहता है। आहार तथा मुंह का अस्तर सल्की एपिथेलियम से ढका रहता है। सल्की एपिथेलियम का चित्र देखिए यहाँ पर है। सल्पी सल्की एपिथेलियम का चित्र ये है, देखिए इससे ढका रहता है। शरीर का रक्षात्मक कवच अर्थात त्वचा इन्हीं सल्की एपिथेलियम से बनी होती है। त्वचा की एपिथेलियम कोशिकाएं इनको कटने तथा फटने से बचाने के लिए कई परतों में व्यवस्थित होती है। चूंकि ये कई परतों के पैटर्न में व्यवस्थित होती है, इसलिए इन एपिथेलियम को स्तरित सल्की एपिथेलियम कहते हैं। ये कई स्तरों में बटी रहती है, कई परतों में बटी रहती है, इसलिए इन एपिथेलियम को हम स्तरित सल्की एपिथेलियम कहते हैं। स्तरित सल्की एपिथेलियम कहते हैं। ये देखिए चित्र, स्तरित सल्की एपिथेलियम कई परतों में बटी हुई है। देखिए एक ये हो गया, ये ये, तो इस तरह से परत पे परत बनी हुई होती है, इसलिए इनका नाम हम लोग देते हैं स्तरित शल्की एपिथेलियम। यहाँ अवशोषण और स्राव होता है। जहाँ अवशोषण और स्राव होता है, जैसे आंत की भीतरी स्तर में, आंत की भीतरी लाइनिंग में होती है, वहाँ लंबी एपिथेलियम कोशिकाएं मौजूद होती है। लंबी एपिथेलियम कोशिकाएं, जैसे आंत है, आंत के भीतरी स्तर है, उसमें ये कोशिकाएं स्तंभकार की कोशिकाएं एपिथेलियम मौजूद रहती है। देखिए स्तंभाकार ये है, लंबा लंबा है, ऊपर से नीचे स्तंभ की तरह है, इसलिए इसका नाम है स्तंभाकार एपिथेलियम। यह स्तंभाकार एपिथेलियम एपिथेलियमी अवरोध को पार करने में सहायता प्रदान करता है। और श्वास नली में स्तंभाकार एपिथेलियम ऊतक में पक्षाभ भी होते हैं। श्वास नली में स्तंभाकार एपिथेलियम स्तंभाकार एपिथेलियम में पक्षाभी भी रहती है। पक्षाभी यानी कि सीलिया, इसको सीलिया कहते हैं। तो श्वास नली में स्तंभाकार एपिथेलियमिक ऊतक में पक्षाभ भी होते हैं, जो कि एपिथेलियमी ऊतक की कोशिकाओं की सतह पर बाल जैसी संरचनाएं होती है। बाल जैसी संरचनाएं होती है जो कि इसे गति करने में मदद करती है। ये पक्षाभ गति कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ हम क्या देख रहे हैं कि एपिथेलियम कोशिकाओं का जो प्रकार है ये शल्की है, हमारे त्वचा पाया जाता है ये शल्की। ये चपटी और घनाकार है। ये एपिथेलियम ऊतक जो है वह चपटी है और घनाकार है। चपटी और घनाकार एपिथेलियम ऊतक ऊतक कोशिका है। और ये स्तंभाकार है, स्तंभ स्तंभाकार पक्षवावी एपिथेलियम ऊतक है। ये हमारे आंत की दीवार में होती है। ये स्तरीय स्तरित शल्की एपिथेलियम कोशिका है, है ना। ये चार हम इनके बारे में जान गए, फिर आगे और इनके बारे में और पढ़ेंगे हम। तो पक्षाभ जो है वह गति कर सकते हैं। सीलिया बाल की तरह संरचना होती है, किनारे हल्का हल्का पतला जैसा रोवा जैसा जो निकला रहता है, उसी को हम लोग पक्षाभ कहते हैं, सिलिया कहते हैं। ये सिलिया आप लोग देखे होंगे, पैरामीशियम में भी देखे होंगे, सिलिया द्वारा गति करता है। ये पक्षाभ गति कर सकते हैं तथा इनकी गति श्लेष्मा को आगे स्थानांतरित करके साफ करने में सहायता करती है। श्लेष्मा को आगे स्थानांतरित करके साफ करने में मदद करती है। इस प्रकार के एपिथेलियम को पक्षाभी स्तंभाकार एपिथेलियम कहते हैं, जो कि अभी हम लोग चित्र में देखें, पक्षाभी स्तंभाकार एपिथेलियम। घनाकार एपिथेलियम वृक्कीय नली तथा लार ग्रंथ की नली के अस्तर का निर्माण करती है। घनाकार एपिथेलियम वृक्क की नली और लार ग्रंथि के नली के स्तर का निर्माण करती है। तो घनाकार एपिथेलियम दिखला रहा है अभी आप लोग को।
ये है घनाकार एपिथेलियम, है ना। ये वृक्क की नली और लार की नली की में व्यवस्थित रहता है, स्थित रहता है, ठीक है। हाँ, घनाकार एपिथेलियम वृक्कीय नली तथा लार ग्रंथि की नली के स्तर का निर्माण करती है, जहां उसे यांत्रिक सहारा प्रदान करती है, करता है। ये एपिथेलियम कोशिका प्रायः ग्रंथि कोशिका के रूप में अतिरिक्त विशेषता अर्जित करती है। ये एपिथेलियम कोशिकाएं प्रायः ग्रंथि कोशिका के रूप में अतिरिक्त विशेषता अर्जित करती है, जो एपिथेलियमी ऊतक की सतह पर पदार्थों का स्राव कर सकती है। कभी-कभी एपिथेलियमी ऊतक का कुछ भाग अंदर की ओर मुड़ा रहता है तथा एक बहुकोशिक ग्रंथि का निर्माण करता है। यह ग्रंथिल एपिथेलियम कहलाता है। क्या होता है? जो एपिथेलियमी ऊतक की सतह पर पदार्थों का स्राव कर सकती है, तो कभी-कभी एपिथेलियमी ऊतक का कुछ भाग अंदर की ओर मुड़ा होता है तथा एक बहुकोशिकीय ग्रंथि का निर्माण करता है। यह ग्रंथिल कहलाता है एपिथेलियम। ये कहलाता है एपिथेलियम। अब दूसरा है संयोजी ऊतक। संयोजी ऊतक का रक्त सबसे उदाहरण है रक्त। रक्त एक प्रकार का संयोजी ऊतक है, बतलाए थे अभी शुरू में ये रक्त संयोजी ऊतक है और पेशियां पेशी ऊतक है। तो रक्त एक प्रकार का संयोजी ऊतक है, इसे संयोजी ऊतक क्यों कहते हैं? अब हम लोग देखेंगे कि इसे संयोजी ऊतक क्यों कहते हैं। इस तरह के ऊतक के बारे में विस्तृत जानकारी लेंगे हम लोग। संयोजी ऊतक की कोशिकाएं आपस में कम जुड़ी होती है और अंतरकोशिकीय आधात्री यानी कि मैट्रिक्स, अंतरकोशिकीय आधात्री मैट्रिक्स में धसी होती है, धसी हुई होती है। यह आधात्री जेली के तरह तरल, सघन या कठोर हो सकती है। मैट्रिक्स जो है वह तरल, सघन या कठोर भी हो सकती है। मैट्रिक्स की प्रकृति विशिष्ट संयोजी ऊतक के कार्य के अनुसार बदलती रहती है। जो अंतरकोशिकीय आधात्री है यानी कि जो मैट्रिक्स है वह कार्य के आधार पर अनुसार बदलती रहती है। रक्त की एक बूंद स्लाइड पर लें और उसे हम लोग सूक्ष्मदर्शी से देखेंगे तो हम क्या देखते हैं? रक्त के तरल मैट्रिक्स भाग को प्लाज्मा, जो तरल भाग रहता है रक्त का, उस तरल भाग को हम लोग प्लाज्मा कहते हैं। और प्लाज्मा में आरबीसी होती है, लाल रक्त कोशिकाएँ, रेड ब्लड कॉर्पसल्स रहते हैं, श्वेत रक्त कोशिकाएँ रहते हैं, व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स रहते हैं तथा प्लेटलेट्स निलंबित होते हैं। रक्त के तरल मैट्रिक्स को प्लाज्मा कहते हैं और प्लाज्मा में RBC, red blood corpuscles, WBC, white blood corpuscles तथा प्लेटलेट्स निलंबित होते हैं। प्लाज्मा में प्रोटीन, नमक और हार्मोन्स भी होते हैं। क्या होते हैं? प्लाज्मा में प्रोटीन, नमक तथा हार्मोन्स होते हैं। ये सबको याद रखिएगा, एक एक नंबर के क्वेश्चन में सब बहुत इंपॉर्टेंट होता है। वस्तुनिष्ठ प्रश्न में रक्त गैसों शरीर के पचे हुए भोजन, रक्त गैसों शरीर के पचे हुए भोजन, हार्मोन्स तथा उत्सर्जी पदार्थों को शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में संवहन का कार्य करते हैं। जैसे वनस्पति में था ना, जाइलम और फ्लोएम संवहन का कार्य करते थे, पत्तियों तक भोजन पहुंचाना, पत्तियों से लेकर के भोजन पहुंचाना पूरे वृक्ष में, उसी तरह हम लोग में जंतु कोशिकाओं में रक्त जो है वह संवहन का कार्य करता है। गैसों को शरीर के पचे हुए भोजन, हार्मोन्स तथा उत्सर्जी पदार्थों को शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में संवहन करता है। अस्थि संयोजी ऊतक का एक अन्य उदाहरण है। अस्थि यानी कि हड्डी, अस्थि या हड्डी या उपास्थि, बोन्स, यह संयोजी ऊतक का एक अन्य उदाहरण है। यह पंजर का निर्माण करता है। पंजर जिसको हम लोग पसलियां कहते हैं, पंजर का निर्माण कर शरीर को आकार प्रदान करती है। यह मांसपेशियों को सहारा देती है और शरीर के मुख्य अंगों को सहारा देती है। मांसपेशियों को सहारा देती है कौन? अस्थि, है ना। अस्थि जो है वह हमारे शरीर को आकार प्रदान करती है और मांसपेशियों को सहारा देती है, शरीर के मुख्य अंगों को सहारा देती है। यह ऊतक मजबूत और कठोर होता है। अस्थि क्या करता है? हमारे शरीर में एक फ्रेम का कार्य करता है। कंकाल जो अस्थि का बना रहता है एक फ्रेम का कार्य करता है ना, उसी पर हमारा शरीर के अंदर को फ्रेम, कंकाल को हम लोग फ्रेम बोलते हैं, एक फ्रेम का कार्य करता है। वो मजबूत और कठोर बना करके, दृढ़ बना करके शरीर को रखता है। अस्थि कार्यों के लिए इन गुणों के क्या उपयोग है?
अस्थि कोशिकाएं कठोर आधात्री में धसी होती है, जो कैल्शियम और फास्फोरस से बनी होती है। ठीक है, अस्थि कोशिकाएं कठोर आधात्री में फंसी होती, धसी होती है, वो कैल्शियम और फास्फोरस से बनी होती है। दो अस्थियां आपस में एक दूसरे से एक अन्य संयोजी ऊतक जिसे स्नायु कहते हैं, अस्थि बंधन तंतु स्नायु कहते हैं। दो अस्थियां आपस में एक दूसरे से एक अन्य संयोजी ऊतक जिसे कि स्नायु कहते हैं उनसे जुड़ी हुई होती है। यह ऊतक बहुत लचीला होता है और मजबूत होता है। स्नायु में बहुत कम आधात्री होती है। एक अन्य प्रकार का संयोजी ऊतक कंडरा जिसको टेंडन है, वह अस्थियों से मांसपेशियों को जोड़ता है। सबसे पहले तो देखिए कि दो हड्डियां आपस में जो जुड़ती है वो संयोजी ऊतक जिसे स्नायु कहते हैं उससे जुड़ी होती है और यह ऊतक बहुत लचीला होता है, लचीला के साथ साथ मजबूत होता है, है ना, गति भी होती है ना, इसलिए लचीला होता है और साथ साथ मजबूत होता है। और स्नायु में बहुत कम आधात्री होती है। ये एक अन्य प्रकार का संयोजी ऊतक है जिसका नाम कंडरा टेंडॉन, वो अस्थियों से मांसपेशियों को जोड़ता है। सब एक दूसरे जुड़े हुए रहते हैं ना, अस्थि से मांसपेशियां जुड़ी हुई रहती है, जुड़ा हुआ को जोड़ता है। और कंडरा टेंडॉन मजबूत होता है तथा सीमित लचीलेपन वाला रेशेदार ऊतक होते हैं, लचीला और रेशेदार ऊतक होते हैं। उपास्थि कार्टिलेज एक अन्य प्रकार का संयोजी ऊतक होता है जिसमें कोशिकाओं के बीच पर्याप्त स्थान होता है। इसकी ठोस आधात्री प्रोटीन और शर्करा की बनी होती है। उपास्थि कार्टिलेज होता है, यह मुलायम होता है। जिस तरह से अस्थि जितना ही कड़ा होता है, कठोर मजबूत होता है, उपास्थि लचीला होता है। अन्य प्रकार के संयोजी ऊतक होते हैं जिनकी कोशिकाओं के बीच में पर्याप्त स्थान होता है। इसकी ठोस आधात्री प्रोटीन और शर्करा की बनी होती है। यह अस्थियों के जोड़ों को चिकना बनाती है।
अस्थियों के जोड़ों को चिकना बनाती है। उपास्थि हमारे नाक, कान, कंठ और श्वास नली में भी उपस्थित होती है। नाक, कान, कंठ और श्वास नली में भी उपस्थित होती है। हम कान के उपास्थि को मोड़ सकते हैं क्योंकि ये बाह्य कर्ण है, ये हमें दिखता है, इसे हम आराम से मोड़ सकते हैं, परंतु हाथ की हड्डी को हम नहीं मोड़ सकते हैं। क्यों? ये दो ऊतक किस प्रकार भिन्न हैं? कान की हड्डी को हम आराम से मोड़ सकते हैं, नाक को भी हम दाएं बाएं कर सकते हैं, लेकिन हाथ की हड्डी और पैर की हड्डी को हम आसानी से नहीं मोड़ सकते हैं। अब है ये दो ऊतक किस प्रकार भिन्न है? देखिए, एरियोलर संयोजी ऊतक त्वचा और मांसपेशियों के बीच, एरियोलर संयोजी ऊतक त्वचा और मांसपेशियों के बीच, रक्त नलिका के चारों ओर तथा नसों और अस्थि मज्जा में पाया जाता है। एरियोलर संयोजी ऊतक कहाँ पाया जाता है? त्वचा और मांसपेशियों के बीच, रक्त नलिका के चारों ओर तथा नसों और अस्थि मज्जा बोन मैरो में पाया जाता है। अस्थि मज्जा माने यानी कि बोन मैरो में पाया जाता है। यह अंगों के भीतर की खाली जगह को भरता है। यह अंगों के भीतर की खाली जगहों को भरता है, आंतरिक अंगों को सहारा प्रदान करता है। आंतरिक अंगों को सहारा प्रदान करता है और ऊतकों की मरम्मत में सहायता करता है। एरिओलर संयोजी ऊतक है ना, यह आंतरिक अंगों को सहारा प्रदान करता है, अंगों के भीतर में जो खाली जगह रहता है उसको भरता है और ऊतकों की मरम्मत करता है, सहायता करता है, मरम्मत करने में सहायता करता है। हमारे शरीर में वसा कहाँ संचित होता है? वसा का संग्रह करने वाला वसामय ऊतक त्वचा के नीचे आंतरिक अंगों के बीच पाया जाता है। शरीर में वसा कहाँ संचित होता है? वसा का संग्रह करने वाला वसामय ऊतक त्वचा के नीचे आंतरिक अंगों के बीच पाया जाता है। इस ऊतक की कोशिकाएं वसा की गोलिकाओं से भरी होती है। वसा की गोलिकाओं से भरी होती है। वसा संग्रहित होने के कारण यह उष्मीय कुचालक का कार्य भी करता है। वसा संग्रहित होने के कारण यह उष्मीय कुचालक का कार्य भी करता है। हम देखेंगे कुछ संयोजी ऊतक के प्रकार।
संयोजी ऊतक का प्रकार हम देख रहे हैं यहाँ पर एरियोलर ऊतक। अभी जो एरियोलर के बारे में हम लोग पढ़े, जो कि खाली स्थानों को भरता है, है ना, मरम्मत करने में सहायता करता है, मदद करता है। ए है चित्र ए देखिए, ए है एरियोलर ऊतक, एरियोलर ऊतक है ना। ये फाइबर की तरह जो संरचना है, फाइबर की तरह, इसको कहते हैं collagen fibre. Collagen fibre, fibre की संरचना से ही पता चल जा रहा है। और इसे फाइब्रोब्लास्ट, रेस कोरक फाइब्रोब्लास्ट कहते हैं। यहाँ पर जालिका फाइबर है, ये जो संरचना है जालिका फाइबर, ये सब है जालिका जो जाल बना हुआ है, ये सब रेशे का ही जाल बना हुआ है। ये है बृहत बृहत भक्षकाणु, बृहत भक्षकाणु। और ये है संपेषणी कोशिकाएं, प्लाज्मा कोशिकाएं, प्लाज्मा कोशिकाएं, संपेषणी कोशिकाएं, कोलेजन फाइबर, उधर फाइब्रोब्लास्ट ये है। अब है दूसरा वसामय एडिपोज ऊतक, वसामय एडिपोज ऊतक। ये देखिए, ये है एडिपोज वसायुक्त ऊतक का चित्र। ये मोटी सूक्ष्म बिंदुक है और ये केंद्रक है। केंद्रक का चित्र देखिए, ये केंद्रक है, ये केंद्रक है, ये केंद्रक है, है ना। मोटी सूक्ष्म बिंदुक और केंद्रक, ये है एडिपो वसा ऊतक। उसके बाद है लाल रक्त कणिकाएं और श्वेत रक्त कणिकाएं। संगत अस्थि ऊतक, काचाभ स्नायु ऊतक, सी है संगत अस्थि ऊतक और डी है काचाभ स्नायु ऊतक। काचाभ, ये देखिए सी है अस्थि ऊतक, ये अस्थि ऊतक है, और डी है काचाभ स्नायु ऊतक। काचाभ आधात्री मैट्रिक्स है, उपास्थणु कांड्रोसाइट और इधर हैक्स नलिका। ये सब सब आप लोग को बहुत याद करना पड़ेगा सबका नाम, है ना। चित्र कॉपी में बनाइएगा और सबके नाम को याद करना होगा। सी है अस्थि ऊतक और यहाँ पे है लाल रक्त कणिकाएं, रेड ब्लड कॉर्पसल्स, ये है रेड ब्लड कॉर्पसल्स। फिर है <coughs> विभिन्न रक्त कोशिकाएं, है ना, ई में है विभिन्न रक्त कोशिकाएं। देखिए न्यूट्रोफाइल, इओसिनोफिल, फिर है बेसोफिल, ये है बेसोफिल। सबसे पहले न्यूट्रोफाइल, ल्यूकोसाइट्स, इओसिनोफिल, ये है बेसोफिल, नीचे है लिम्फोसाइट, मोनोसाइट, प्लेटलेट्स। ये है हमारा विभिन्न प्रकार की व्हाइट ब्लड कॉर्पसल, सफेद रक्त कणिकाएं, है ना। ये थी लाल रक्त कणिकाएं, रेड ब्लड कॉर्पसल्स, ये है लाल रक्त कणिकाएं। और यहाँ जितना दिया हुआ है यहाँ से यहाँ तक, ये है white blood corpuscles, W B C. इसमें बहुत सारा प्रकार है। एक है बहुकेंद्रिक ल्यूकोसाइट्स, बहुकेंद्रीय ल्यूकोसाइट्स है, देखिए इसमें केंद्र कितना है, केंद्रक है, हाँ। और ये है ये है इओसिनोफिल, वो कोशिका द्रव्य है और अंदर वाला केंद्रक है। एक ये भी केंद्रक है, ये केंद्रक है, है ना, ये केंद्रक है। ये है बेसोफिल, ये केंद्रक है। ये है लिम्फोसाइट, ये केंद्रक है। ये मोनोसाइट, इसमें ये केंद्रक है और ये है प्लेटलेट्स। तो इस तरह से हम देखते हैं कि लाल रक्त कणिकाएं और सफेद रक्त कणिकाएं की संरचना कैसी होती है। माइक्रोस्कोप से देखने के बाद हमें यही संरचना मिलती है। सबका नाम आप लोग को याद करना होगा। अब हम पढ़ेंगे पेशीय ऊतक, है ना। संयोजी ऊतक तो हो गया, अब हम लोग पढ़ेंगे पेशीय ऊतक। एरियोलर संयोजी ऊतक अभी हम लोग पढ़ रहे थे, अब है पेशीय ऊतक।
पेशी ऊतक लंबी कोशिकाओं का बना होता है, जिसे पेशी रेशा मस्कुलर मसल्स फाइबर भी कहा जाता है। यह हमारे शरीर में गति के लिए उत्तरदायी होते हैं। पेशियों में एक विशेष प्रकार की प्रोटीन होती है, जिसे सिकुड़ने वाला प्रोटीन कहते हैं, जिसके संकुचन एवं प्रसार के कारण गति होती है। तभी हम लोग कुछ पेशियाँ जो इच्छा अनुसार गति करा सकते हैं, है ना? तो इसका, इसके बारे में हम लोग और अगले नेक्स्ट क्लास पढ़ेंगे कि पेशी ऊतक के बारे में और हम लोग जानेंगे। हाँ आज थोड़ा सा इंट्रोडक्शन क्यों दे दिए हैं कि पेशी ऊतक लंबी कोशिकाओं का बना होता है, जिसे मसल्स फाइबर भी कहते हैं। ठीक है, आज हम इतना ही रहने देते हैं, फिर नेक्स्ट क्लास में हम लोग करेंगे। Okay, thank you.